तो कल हमने Puccinia स्टार्ट किया था, ठीक है, और आज हम इसका थोड़ा सा डिटेल में, मैंने कहा था कि हम थोड़ा डिटेल में इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। अब हम बात करते हैं इसकी कुछ डिटेल्स की जो अपने एग्जाम में लिख के आनी है, ठीक है। तो Puccinia graminis जो फंगस इसका नाम है, आगे आप ट्रिटिकाई भी लिख सकते हो, ट्रिटिकाई मैंने कल बताया था, वो भी आप लिख सकते हो। नॉर्मली Puccinia graminis obligate parasite है, ठीक है, अफेक्ट करता है डिफरेंट होस्ट को भी, इंक्लूडिंग wheat, barley, राई और some like some kind of grasses, ठीक है। तो ये कुछ ग्रासेस के नेम है। तो मतलब ऐसे नहीं कि केवल ये wheat प्लांट को इन्फेक्ट करता है, ठीक है। अगेन Puccinia जीनस है और इसकी अलग अलग जो स्पीसीज होंगी ना, अलग अलग wheat को, barley को, ओट्स को, राई को, इवन कुछ जो ग्रासेस स्पीसीज है उनको भी इन्फेक्ट करता है, ठीक है। इसके बाद इट इज पॉलीमॉर्फिक भाई, ठीक है, एंड ए मैक्रोसाइक्लिक। तो अगेन मैंने कल बताया था इसमें फाइव काइंड के स्पोर बनते हैं, इसलिए इसको मैक्रोसाइक्लिक, मैक्रोसाइक्लिक कहा गया है, ठीक है। पॉलीमॉर्फिक क्यों? क्योंकि इसकी जो मॉर्फोलॉजी है वो वास्ट है, मतलब आप इसको अलग अलग रूप में देखोगे, यानी कि यूरिडिनोस्पोर आपको अलग दिखाई देंगे, टीलियोस्पोर आपको अलग दिखाई देंगे, बेसिडियो आपको अलग दिखाई देंगे। उसके बाद हमने जो पिग्निडियोस्पोर हैं वो अलग बने थे, और उसके बाद एसिडियल जो स्पोर हैं वो अलग टाइप से बनते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसको पॉलीमॉर्फिक कहा गया है। अगेन हेट्रोसियस क्यों? क्योंकि इसके दो होस्ट हैं, कल बताया था मैंने आपको। इसका जो प्राइमरी होस्ट रहेगा वो wheat रहेगा और सेकेंडरी होस्ट रहेगा इसका बारबरी प्लांट रहेगा भाई। इसको आप सेकेंडरी होस्ट या फिर अल्टरनेट होस्ट कह सकते हो। क्लियर है? इसके बाद नॉर्थन इंडिया के अंदर जो ब्लैक रस्ट है भाई, जो Puccinia graminis ट्रिटिकाई fungi से होती है, ये नॉर्मली हमें मार्च के टाइम पे या फरवरी मार्च में देखी जाती है। लेकिन साउथर्न इंडिया के अंदर इसके जो सिम्टम्स है ना, यानी कि इस फंगस की जो स्पोर है वो आपको नवंबर के आसपास दिखाई देंगे, क्योंकि नवंबर के टाइम पर जो बारबरी प्लांट है उसके ऊपर जो एसिडियल स्पोर हैं, जो फाइव काइंड बताया था मैंने आपको, जो पांचवें नंबर पे आते हैं सबसे लास्ट में, आपको उनके नाम याद रखने पड़ेंगे, फिर से बोल रहा हूँ, यूरिडिनोस्पोर, टीलियोस्पोर, बेसिडियोस्पोर, उसके बाद पिक्निडियोस्पोर और लास्ट में एशियोस्पोर या फिर एसिडियोस्पोर, ठीक है। तो जो लास्ट वाला जो स्पोर है, kind of spore, aeciospore, developed on the barberry plant at the month of October और नवंबर, और वहां पर बनने के बाद साउथ इंडिया में वो विंड से ट्रेवल करते हैं। अब सोचो कि साउथ इंडिया इतनी दूर है और ये गेहूं अपना नॉर्थ में लगता है, इतनी दूर कैसे आते हैं वो? वो विंड से आते हैं। इसलिए जो ये नहीं होते प्लांट पैथोलॉजिस्ट होते हैं या फिर एग्रीकल्चर साइंटिस्ट कह सकते हो, उन्होंने अलग अलग साइट बना रखी हैं, ठीक है। वो विंड के सैंपल को इकट्ठा करते हैं इस टाइम पर, और वो ये बता देते हैं farmer को कि वे अगले पंद्रह दिन में आपके खेत में डिजीज है, जो Puccinia, जो इसके जो फंगस है, ये आ सकती है।
तो मतलब बीच बीच में क्या है जो मतलब ये नहीं कहते बताते हैं आगे बीमारी आएगी, अब उनको सपने थोड़ी आते हैं कि बीमारी आएगी आपकी फसल पे। आपने रेडियो का कोई किसान वाणी के अंदर ऐसे कुछ सुना होगा, न्यूज चैनल होते हैं आपने देखे होगा, रेडियो पर भी बताते हैं भाई अगले महीने में या फिर इस टाइम पर ये बीमारी फैल रही है और ये आ सकती है, वो ऐसे ही बताते हैं। जैसे बारिश बताते हैं ना, बारिश आने वाली है, वैसे ही आपको ये डिजीज, इसको बोलते हैं डिजीज फोरकास्टिंग डिपार्टमेंट, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, वो एनालिसिस करते हैं एयर के सैंपल्स को, उसमें अगर स्पोर हैं तो बता देंगे ये डिजीज आएगी या नहीं आएगी, ठीक है। सिम्टम्स हमने कल डिस्कस किया था, तो सिम्टम्स wheat प्लांट पे हम, क्योंकि हमारे मेन जो प्लांट है वो wheat प्लांट है, तो सिम्टम्स अगेन इसमें जो मेन सिम्टम्स रहेंगे, लार्ज इलोंगेटेड ब्राउन कलर के जो पेस्ट्यूल है मैंने बताया था, ये बनते हैं जो फर्स्ट इन्फेक्शन आता है यूरिडिनोस्पोर पे, जो सबसे पहले wheat को इन्फेक्ट करेगा। मैंने आपको बताया था ब्राउन कलर की स्टेम के ऊपर इस तरीके से आपको जो इन्फेक्शन है वो दिखाई देंगे इसमें, ठीक है। यानी कि ब्राउन कलर के पाउडर कैसे लगेगा, किसी ने ऐसे लाइन लगा रखी है छोटी छोटी स्टेम के ऊपर, ठीक है। इसके बाद तो अगेन सबसे पहले स्टेम पर, स्टेम पर ज्यादा देखने को मिलते हैं। इसके अलावा इसकी जो बाकी स्पीसीज हैं Puccinia की, वो लीफ पर भी इन्फेक्शन करती हैं और लीफ शीथ के ऊपर भी आपको मिल सकते हैं भाई। These in turn, यानी कि कुछ टाइम बाद क्या होगा, जो ब्राउन पेस्ट्यूल हैं they turn into the black, ठीक है। देखो जो पाउडर है ना उसको पेस्ट्यूल बोलते हैं, जो पाउडर है उसको पेस्ट्यूल कहा जाता है। और ये जो पाउडर है जब प्लांट ओल्ड हो जाता है या पकने लग जाता है, ऐसे समझ लो आप, यानी कि उसके ऊपर जो फली वो बन गई हैं, अब वो मर रहा है, यानी कि कटाई का टाइम आ गया है, ठीक है। तो उस टाइम पर ये जो ब्राउन पेस्ट्यूल है they turn into the black and these black pustule is known as teleutospore, teleutospore, ठीक है। Infected plant produced shriveled light weight grain and reducing the overall yield. तो ऑब्वियसली बात इससे क्या होगा, प्लांट के ऊपर अगर कोई भी फंगस है, अगर वो ग्रो करता है, सिंपल सी बात है, तो क्या करेगा उस प्लांट का जो न्यूट्रिशन जो फंगस को फंग, फंगस है खुद अब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। अगर फंगस खुद न्यूट्रिशन अब्जॉर्ब करेगा तो गेहूं का जो दाना होता है जब बनता है, तो दाने जब बनाता है प्लांट तो अपना जो फूड है उस सीड में स्टोर करता है, ताकि अपनी जो नेक्स्ट जनरेशन उसके लिए उसकी जो life cycle वो चलती रहेगी wheat की, ठीक है। लेकिन फंगस क्या करता है, जो फोटोसिंथेसिस से गेहूं ने प्लांट जो फूड बनाया है उसको खुद अब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। तो जो ग्रेन के लिए डिपोजिशन के लिए जो स्टार्च है वो नहीं बचता है, इसलिए जो गेहूं के दाने होंगे वो आपको सिविल मतलब होता है सिकड़े हुए से पिचके हुए कह सकते हो, ठीक है। लाइट वेट होंगे और इससे क्या होगा, जो ओवरऑल यील्ड है आपकी वो भी डिक्रीज हो जाएगी। <clears throat> जो बारबरी प्लांट होता है इसके ऊपर डोर्सल लीफ के ऊपर, मैंने कल भी आपको फोटो में बताया था, इसके ऊपर क्या होते हैं भी, आ, इसकी लीफ के अपर सरफेस पे येलो कलर के स्पॉट बनते हैं और लोअर सरफेस पे ऑरेंज कलर के स्पॉट आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। तो small dark flask shape pycnidial spore are visible as the yellow spot भाई। तो again pycnidial are also cup like structure They are formed on the upper surface, sorry pycnidial spore are formed on the upper surface, but aecial spore या फिर aecidial spore are formed on the lower surface of the leaf. भाई आपके सिलेबस में केवल ये है Puccinia graminis tritici, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं stem, black stem rust of wheat, ठीक है। तो आपने ये फंगस का नाम और ये डिजीज। सेकंड फंगस है Puccinia रिकोंडिटा, ये करता है brown rust of disease, brown rust of wheat. Third है Puccinia striiformis, ये करता है भाई येलो rust of wheat. ये तीन डिजीज हैं जो आपने इसकी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये आपने याद रखना है। आपसे एक नंबर पूछ लेगा, write down the three मो थ्री या two species of Puccinia that cause different kind of wheat, wheat disease. ये देखो, तो अगेन Puccinia रिकोंडिटा ये ब्राउन rust of wheat, और नॉर्मली जो ब्राउन स्पॉट होते हैं स्टेम के अलावा, स्टेम की बजाय यहाँ पर जो ज्यादा सिम्टम है ये आपको लीफ के ऊपर ज्यादा दिखाई दे, देंगे as compare to stem. Puccinia graminis tritici है वो स्टेम पर ज्यादा इन्फेक्शन करता है, वहां उसके जो सिम्टम्स आपको स्टेम पर ज्यादा दिखाई देंगे। बट यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Puccinia रिकोंडिटा की, इसके जो सिम्टम्स आपको ये लीफ के ऊपर ज्यादा दिखाई देंगे और ब्राउन कलर के इस तरीके से जो स्पॉट्स हैं आपको दिखाई देंगे, ठीक है। ये आप नेक डाई से देख सकते हो, आपको माइक्रोस्कोप या फिर कोई लेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये कुछ और फोटो है ब्राउन रस्ट की, ठीक है। तो अल्टीमेटली जो लीफ है वो कंप्लीटली ब्राउन कलर की हो जाती है, ठीक है। और जो येलो रस्ट है इसको स्ट्रिप रस्ट भी बोल देते हैं। यहाँ पर जो सिम्टम्स होंगे ना, यहाँ पर जो स्पोर जो पाउडर बनेगा वो आपको ब्राउन कलर की बजाय येलो कलर का दिखाई देगा। यानी यहाँ पर जो लीफ का जो कलर है ना वो आपको येलो ही दिखाई देगा, ना कि ब्राउन या फिर ऑरेंज। ऑरेंज कलर नहीं होगा, यहाँ पर जो कलर होगा वो आपको येलो दिखाई देगा, इसलिए नाम है yellow rust of wheat and disease, uh, caused by the Puccinia striiformis. तो इसको हम येलो रस्ट को हम स्ट्रिप रस्ट भी बोल देते हैं। तो अगेन आपको येलो कलर के अर्ली सिम्टम्स ऐसे दिखाई देंगे, येलो कलर के लीफ के ऊपर आपको पतली पतली लाइंस दिखाई देंगी। देखो जो ब्राउन, जो ये सिम्टम बताया था मैंने आपको ब्राउन रस्ट, यहाँ पर क्या होंगे आपको जो सर्कल दिखाई देंगे, मतलब सर्कल से दिखाई देंगे लाइक that, जिसके आपको इस फोटो में दिखाई दे रहा है, ठीक है। लेकिन येलो जो रस्ट होता है इसमें आपको स्ट्रिप दिखाई देंगी भाई, जैसे कि आपको यहाँ पर जैसे लाइन से इस तरीके से येलो कलर की अलग अलग जो स्ट्रिप्स हैं वो दिखाई देंगी इस तरीके से। क्लियर है? तो इसको स्ट्रिप रस्ट भी बोलते हैं, स्ट्रिप मतलब स्ट्रिप, पत्ती की तरह। और अल्टीमेटली जो स्ट्रिप्स हैं जब इन्फेक्शन इसका ज्यादा होता है तो आपको जो पूरी लीफ होगी आपको येलो कलर की हो जाएगी। फंगस है Puccinia, ये आपको देखने में कैसा मिलेगा अभी, मतलब जब उसको अंडर the microscope देखोगे तब आपको कैसा दिखाई देगा। तो भी इसी बात है, ये नॉर्मली फंगस है तो इसमें आपको हाइफी दिखाई देंगी, ठीक है। और इसके अलावा आपको इसके जो पांचों अलग अलग स्पोर हैं वो भी आपको दिखाई देंगे जब भी आप उनको जिस भी स्टेज पे आप उसको, अ, सैंपल को ऑब्जर्व करोगे। अगर आप अर्ली स्टेज में देखोगे तो आपको लीफ या स्टेम पर, स्टेम के ऊपर इन्फेक्शन दिखाई देगा, ठीक है। अगर आप मान लो लेट स्टेज में देखोगे तो अब आपको जो इन्फेक्शन है वो उसके स्टेम के ऊपर ज्यादा दिखाई देगा, ब्लैक पाउडर टाइप में, अगर wheat की बात करें, ठीक है। तो अगेन जो फंगस होता है it composed of again mycelium, और माइसीलियम मिल मिलकी बनती है हाइफी से, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब जो माइसीलियम होती है इसमें दे आर डाइकैरियोटिक नॉर्मली, ठीक है।
on its primary host, लेकिन मोनोकैरियोटिक होती हैं ऑन इट्स सेकेंडरी होस्ट, यानी कि बार जो हमारा बारबरी प्लांट होता है ना, उस पे जो हाइफी होंगी दे आर मोनोकैरियोटिक, लेकिन जो wheat के ऊपर हाइफी होंगी इसकी दे आर डाइकैरियोटिक। डाइकैरियोटिक क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो न्यूक्लियाई होंगी ना, यानी कि ये जो सेल है इसके अंदर आपको दो न्यूक्लियाई दिखाई देंगी, तो ये जो स्ट्रक्चर होती है इसको बोलते हैं डाइकैरियोटिक स्टेज। दो अलग अलग हैप्लोइड न्यूक्लियाई आपको दिखाई देंगी, वो फ्यूज नहीं करते इसमें, ठीक है। इसके बाद mycelium is well developed, branched, septate, तो इसमें सेप्टा होता है, ब्रांच्ड होती है ये, and localised in a specific patch of the host plant. तो अगेन लीफ पर हो सकती है पैच, मतलब लीफ स्टेम या फिर जो भी टिश्यू है वहां पर आपको ये दिखाई देंगी। दे आइदर इंटरसेलुलर और इंट्रासेलुलर, यानी कि टिश्यू के अंदर, मैंने आपको दोनों टर्म बता रखी है, इंटर इंटरसेलुलर, ठीक है। और ये अगर मान लो इंटरसेलुलर है तो they forming haustoria for the nutrition absorption. इसके बाद जो सेप्टा होता है, सिंपल सेप्टा होता है विद सेंट्रल पोर, एंड जो कॉम्प्लेक्स सेप्टा की बात करें जिसमें डोलीपोर सेप्टा मैंने बताया था, ठीक है ना, जो किडनी शेप इसमें इस टाइप की स्ट्रक्चर होती है वो इसमें नहीं होता है, ठीक है, तो ये इसमें एब्सेंट होता है। सेल वॉल फंगल सेलोज की बनी होती है and cytoplasm hold the glycogen, यानी कि इसके अंदर जो रिजर्व फूड मटेरियल होता है वो आपको ऑयल या फिर ग्लाइकोजन बॉडीज की फॉर्म में देखने को मिलेगा, ठीक है। स्पोर भी कह सकते हो स्टेज नंबर फोर्थ में, ठीक है। और लास्ट स्टेज में हमारा एशियोस्पोर भाई, ठीक है, यानी कि एसिडियोस्पोर। तो एसीएल कब बनते हैं, इस पे एसिडियोस्पोर हैं वो बनते हैं। <clears throat> तो फर्स्ट है this stage begin when either the aeciospore from from the infected barberry plant और urediniospore from the previously infected wheat plant infect the wheat plant. यानी कि देखो अर्ली जो इन्फेक्शन होएगा वो आएगा एशियोस्पोर से, बारबरी प्लांट से ही आएंगे इसके पास, wheat प्लांट के ऊपर इसको इन्फेक्ट कर देंगे। After the infection this wheat plant produced uredinospore and this uredinospore again infect the another wheat plant. Clear है, वही बात है। Both spore are binucleated and produce a germ tube on the wheat leaf. यानी कि जो स्पोर होंगे दे आर अगेन बाईन्यूक्लिएटेड, ठीक है। दे फॉर्म ए जर्म ट्यूब, तो अगेन मान लो लीफ है, लीफ के ऊपर क्या बनाएंगे ये एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं इस तरीके से after the germination, and form a tube and structure is known as appressorium. भाई एप्रेसोरियम मैंने बताया था एक ऐसी पेनिट्रेटिंग स्ट्रक्चर होती है जिसकी मदद से ये जो जर्म ट्यूब है ये लीफ को अंदर पेनिट्रेट कर देगी और जो माइसीलियम है वो अंदर की तरफ चली जाएगी, ठीक है। तो ये क्या है, ये एप्रेसोरियम का काम है, ठीक है। Leading to the development of dikaryotic hyphae, ठीक है, and grow between the cells and some time form haustoria. भाई ये मैंने कल बताया था यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, these hyphae grow beneath the upper epidermis and form a mass of mycelium, and these mycelium continuously absorb the nutrition from the leaf cell या फिर होस्ट सेल, एक ही बात है, ठीक है। And after that They, they continuously developed and form and create a force, and that force push the upper epidermis toward outside and create a bulging structure like that. यानी कि क्या करेगी, अपर एपिडर्मिस को ऊपर की तरफ धकेल लेगी, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, ये जो इसकी हाइफी हैं, they are after the rupturing of the epidermis they emerge out, यानी कि they become come out in the form of urediniospore. यानी कि बनते कैसे हैं, अगेन ये हाइफी हैं, हाइफी के अंदर क्या हुआ, सेल डिवीजन हुआ, तो यहाँ पर एक सेल से दो बनी और अल्टीमेटली जो ऊपर वाली सेल है वो एक ग्लोबुलर स्ट्रक्चर में कन्वर्ट होगी, इसके ऊपर टू लेयर आ जाएंगी। बाहर वाली लेयर का नाम क्या हो जाएगा, एक्सोस्पोर, या फिर आप उसको एक्जाइन बोल दोगे, एक ही बात है। और इंद्र वाली लेयर का नाम हो जाएगा एंडोस्पोर या फिर इंटाइन आप कह सकते हो, ठीक है। अगेन बाइन्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर है and they are formed on the leaf upper epidermis. After the formation they, uh, detach from the host mycelium या फिर mycelium and travel by the winds and infect the another wheat plant. Clear है यहां तक? इसके बाद <clears throat> तो ये इस तरीके से बनते हैं। तो अगेन ये रप्चर्ड एपिडर्मिस दिखा रखी है and they are the developing urediniospore, ठीक है। ये आपको दिखने में इस तरीके से दिखाई देंगे। एक्जाइन इंटाइन दो लेयर होती हैं और इसमें बाइन्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर होती है, सिंगल सेल होते हैं ये, single cell but binucleated structure आपको इसमें देखने को मिलती है। इसके बाद within the 5 and 6 days the mycelium gather the food and compact mass called uredinia. तो uredinia give rise the binucleated basal cell and which divide from the uredinospore. Ultimately these golden brown या oval shaped double walled, uh, enucleated and having 4 germ pore. तो again they are also called repeating spore. इनको हम रिपीटिंग स्पोर भी बोल देते हैं क्योंकि जब तक कंडीशन फेवरेबल रहेंगी ये जो स्पोर हैं लगातार बनते रहेंगे और नियर बाय जितने भी खे-, अ, फील्ड हैं उनको इन्फेक्ट करते रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट स्टेज आती है हमारी टीलियोस्पोर। तो teliospore are formed at the end of the wheat growing season. तो वीट का ग्रोइंग सीजन जब ख-, आता है तब यहाँ पर सेकंड टाइप के स्पोर इसमें बनते हैं जिनका नाम हो जाएगा टीलियोस्पोर, ठीक है। तो initially they are developed among the uredinospore within the same sorus. Sorus मतलब होता है वो क्लस्टर जिसके अंदर ही बनते हैं, ठीक है। But later form a separate structure called teliospore. As many crops, as the crop mature, teliospore remain and leading the black, black stage of the disease and hence called black rust. तो अगेन जैसे ही, अ, प्लांट हमारा ओल्ड होता है आपको स्टेम के ऊपर या लीफ के ऊपर ब्लैक कलर का जो पाउडर है वो दिखाई देगा because of the formation of these second kind of spore name, name as teliospore, ठीक है। और जो टीलियोस्पोर होंगे they are black brown colour, black colour, bicelled, spindle shaped, again ये शेप रहेगा इनका इस तरीके से, ठीक है, spindle shaped and thick smooth walled.
Each cell contain one germ pore, तो इसमें एक जर्म पोर होगा जिससे ये जर्मिनेट करेगा, सिंपल सी बात है। एंड टू न्यूक्लियाई होंगी of opposite strand. As they mature the nuclei are fuse together. तो इसमें इनिशियली क्या है, दो न्यूक्लियाई हैं, मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है। They become fuse together and form a dikaryotic भाई, ठीक है, and form a sorry fuse together and form a diploid nucleus. तो again ultimately these haploid nuclei fuse together and form a diploid nucleus. After the maturity teliospore enter in the resting phase of 30 days and capable of surviving unfavorable conditions. देखो ये जो स्पोर है ये क्यों बनाते हैं, क्योंकि इस टाइम पर wheat प्लांट खत्म हो रहा होता है। अगर ये फंगस ये सेकंड स्पोर नहीं बनाएगा टीलियोस्पोर, तो क्या हो जाएगा, ये यहीं पर जो life cycle है पूरा फंगस है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। अब ये क्या बनाते हैं, ऐसी स्पोर बनाते हैं जो wheat के बिना भी सर्वाइव कर सकता है मिट्टी में, जिनका नाम है टीलियोस्पोर। अब इनकी एक खास बात यह है कि जो टीलियोस्पोर होते हैं ना, ये wheat प्लांट को इन्फेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है, यानी कि they do not infect the wheat plant at that time, ठीक है। तो देखो इस तरीके से ये आपको दिखाई देंगे भाई। तो अगेन ये बाइन यानी कि दोनों न्यूक्लियन की फ्यूज कर जाती हैं, उसके बाद इनमें सेल डिवीजन होता है। और यहाँ पर भी देखो ये जो एक सिंगल न्यूक्लियर दिखा रखी है ना, it is bi nucleated structure. यहाँ पर क्या है, ये टू वन हमारी डिप्लॉइड है ये, ठीक है, ये भी क्या है, टू वन है, डिप्लॉइड है। तो ये क्या है, यस, ठीक है। तो ये क्या है, यानी कि ये दोनों न्यूक्लियर फ्यूज करती हैं और एक डिप्लॉइड न्यूक्लियर यहाँ पर बन जाती है, ऐसे नीचे वाली भी फ्यूज करती हैं और एक डिप्लॉइड न्यूक्लियर से ये बन जाता है इसमें। इसके बाद थर्ड स्टेज आती है हमारी बेसिडियल स्टेज भाई। तो ये स्टेज आती है मिट्टी में, या फिर इसको कह सकते हैं fungus on the soil, second category according to this, ठीक है, फंगस ऑन द सोइल। यहाँ पर क्या होगा, ये जो टीलियोस्पोर हैं, अब wheat प्लांट तो खत्म हो चुका है खेत से, ठीक है। अब after a brief resting period, ठीक है, और जैसे ही मान लो यूं कह लो मार्च और अप्रैल में लगभग गेहूं कटता हमारा, मई और जून, तो जून के आसपास मान लो एक दो कोई कई बार बारिश आ जाती है, इसको अर्ली स्प्रिंग कह देते हैं, ठीक है। तो अर्ली स्प्रिंग के टाइम पर जो टीलियोस्पोर होते हैं दे बिकम जर्मिनेट, ठीक है, and producing germ tube called promycelium. ये क्या था हमारे पास, अब मैं इसको ये देखो, ये ये स्ट्रक्चर थी जो कि क्या है, डिप्लोइड न्यूक्लियाई है हमारे पास, ठीक है। अब मान लो हम ऊपर वाले को ले लेंगे, ये क्या करेगी, जर्मिनेट करेगी और एक ट्यूब की फॉर्म में बाहर निकलेगी। इस ट्यूब को बोलोगे आप प्रोमाइसिलियम, ठीक है। ऐसे ही आप नीचे वाले को जर्मिनेट करा सकते हो, तो ये नीचे वाले जर्मिनेट कर जाएगी, ठीक है। Along the teliospore wall and form a basidium भाई। तो यहाँ पर देखोगे आप <clears throat> तो इस तरीके से क्या है, ये अपर सेल थी, देखो ये ए है हमारा, ये बी है। तो यहाँ पर इन्होंने क्या दिखा रखा है कि दोनों जो टीलियोस्पोर, ये दोनों क्या है, टीलियोस्पोर स्टेज हमारी, ठीक है। तो teliospore stage early and later, after that ये स्टेज बनने के बाद ये जो स्पोर हैं या फिर आप कह सकते हो जो टीलियोस्पोर हैं, they land on the soil या फिर they become, they become on the soil, ठीक है। And after the uh, absorption of water they germinate and form a tubular structure known as promycelium, like that, जो आपको ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, या फिर यहाँ पर इसको आप ईपीबेसिडियम भी कह सकते हो। Ultimately this tubular structure continuously grow and form basidium, ठीक है। तो अगेन ये जो ट्यूब लाइक जो देखो जो अर्ली ट्यूब निकलती है ना, उसको बोलोगे आप प्रोमाइसिलियम। एंड प्रोमाइसिलियम कंटिन्यू, देखो जब ये स्पोर जर्मिनेट हुआ तो ये इतनी ट्यूब निकली, इसको बोलोगे प्रोमाइसिलियम। इसके अंदर क्या होगा, लगातार ग्रोथ होगी इस तरीके से और एक लॉन्ग ट्यूबुलर स्ट्रक्चर बन जाएगी, इसका नाम हो जाएगा बेसिडियम, मैच्योर बेसिडियम, ठीक है। एंड आफ्टर दैट यहां पर जो डिप्लॉइड न्यूक्लियाई थी भाई, इसके अंदर अब क्या होगा, ये डिप्लॉइड न्यूक्लियाई पहले प्रोमाइसिलियम में है, अब इसके अंदर क्या होगा, मियोसिस होगी, ठीक है। और इस एक डिप्लॉइड से यहाँ पर चार हैप्लोइड जो न्यूक्लियाई हैं वो बन जाएंगी, और चारों हैप्लोइड न्यूक्लियाई फिर अलग अलग रहते हैं इसमें, और इन चार में से दो को बोलोगे आप पॉजिटिव स्टेन और दो को बोलोगे आप नेगेटिव स्टेन, ठीक है। जैसे कि आपको इस पिक्चर में दिखा रखा है, तो this one is a positive, positive and negative and negative. तो after the formation of complete basidium, this basidium developed some pouch like structure and this pouch like structure is known as stigma, and in that stigma the nuclei is migrated and ultimately these pouch like structure detached from the basidium and function as a individual spore called basidiospore, ठीक है। मैं आपको एक और फोटो दिखा देता हूं, <clears throat> लाइक दैट, ठीक है। तो ये क्या था हमारे पास, टीलियोस्पोर था, ठीक है। मैं इसको अगर थोड़ा, ठीक है, टीलियोस्पोर है ए में, टीलियोस्पोर जनरेट हुआ, जो फर्स्ट ट्यूबुलर स्ट्रक्चर में निकलती है, नाम हो जाएगा प्रोमाइसिलियम। प्रोमाइसिलियम के अंदर लगातार ग्रोथ होगी और इसका जो न्यूक्लियाई है मियोसिस से डिवाइड करेगा, एक से दो और अल्टीमेटली दो से चार हैप्लोइड जो न्यूक्लियाई बन जाएंगे। After the complete meiosis this promycelium convert into the mature basidium, तब तक ये मैच्योर बेसिडियम बन चुकी होगी जो स्टॉक है ये, ठीक है, जो आपको डायग्राम डी में दिखाई दे रही है। After that this mature basidium developed some pouch like structure, ठीक है, and this pouch like structure is known as stigma, जैसे कि आपको डायग्राम ई में दिखाई दे रहा है। And after the formation of stigma the nuclei migrate into the each stigma, ठीक है, यानी कि यहाँ पर जो हैप्लोइड न्यूक्लियाई हैं जो आपको दो ब्लैक एंड टू व्हाइट दिखाई दे रहे हैं, ये इन स्टिग्मा के अंदर चले जाएंगे। After that these stigma are detached from the basidium and now this structure, this round structure known as या फिर function as a basidiospore, and these basidiospore are formed on the soil and they are remain in the soil for some period of time. After that, after the formation, they travel with the help of wind by.
ठीक है, यानी कि after the formation they travel with the wind and कहाँ जाएँगे अब ये, बारबरी प्लांट के ऊपर, ठीक है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर थे हम, तो अगेन इनके अंदर मियोसिस होती है, अल्टीमेटली सेप्टा बनता है, हैप्लोइड सेल हो जाती है, स्टिग्मा बनता है और अल्टीमेटली बेसिडियोस्पोर टिप के ऊपर बन जाता है। उसके बाद तो अगेन इनमें से दो को बोलोगे पॉजिटिव स्ट्रेन और दो को बोलोगे नेगेटिव स्ट्रेन, और ये एज ए, यानी कि basidiospore ejected using the water droplet method, यानी कि ये निकलते कैसे हैं, तो जैसे कि पानी की बूंद नीचे गिरती है ना फिल होके, क्योंकि जो न्यूक्लियस इसको माइग्रेट करेगी और वैसे ही लटक जाती है जो स्टिग्मा हमारी, उसके अंदर आप इसका साइटोप्लाज्म वगैरह वो भी इकट्ठा हो जाता है, तो वेट के कारण जैसे पानी की बूंद गिरती है, सेम उसी मेथड से वाटर ड्रॉपलेट मेथड से ये जो बेसिडियोस्पोर है दे बिकम डिटैच्ड। इनका कोई पर्टिकुलर मैकेनिज्म नहीं है, मैकेनिज्म ये है कि इस तरीके से टूटते हैं, ठीक है। And ultimately they travel by the wind and infect the barberry plant by, and if they do not reach to the barberry plant then they become die, क्योंकि जो जून जुलाई अगस्त का टाइम होता है जब गर्मी यहाँ पर बहुत तेज होती है, उस टाइम पर ये हमारा जो टेम्परेचर उसको ये सर्वाइव नहीं कर पाते, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं नंबर फोर्थ पे आता है हमारा stages in the barberry plant. तो when the basidiospore land on the upper surface of the barberry leaf they become germinate. तो अगेन लीफ के बारबरी प्लांट के अपर सरफेस पे they become land and germinate भाई, लाइक लाइक that, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे इस पिक्चर में, तो they are the basidiospore, ठीक है। बारबरी प्लांट की लीफ के अपर सरफेस पे आते हैं, जर्मिनेट करते हैं, और जो जर्म ट्यूब है अगेन एप्रेसोरियम बनाती है, और उसकी मदद से क्या होता है, जो माइसीलियम है वो लीफ के अंदर चली जाती है, लाइक that. तो this one is known as primary mycelium. ये वही हमारा स्पोर है बेसिडियोस्पोर, जर्मिनेट किया है और इसने माइसीलियम बना दिया। अब देखो इसमें ये रहेगा, आपने याद रखना है कि अगर मान लो पॉजिटिव स्टेन वाला जो स्पोर है तो वो अलग होगा और नेगेटिव स्टेन वाला जो स्पोर रहेगा वो अलग रहेगा, यानी कि दोनों का जो नेचर है, जेनेटिक नेचर है, वो अलग अलग है इनका, ठीक है। इसके बाद <clears throat> आफ्टर यानी कि बारबरी प्लांट में लो, इसमें नीचे आने के बाद क्या होगा, again they form a mass of cell, ठीक है, कल मैंने आपको बताया था ये बात, ठीक है। And this mass of cell ultimately converted into a cup like structure and this cup like structure is known as a pycnidial cup या फिर स्पर्मोगोनियम भाई। अभी डायग्राम देख लो, अभी लिखा हुआ हम उस पर चलेंगे, ठीक है। दिस पिक्निडियल कप, ठीक है, आफ्टर इस कंप्लीट फॉर्मेशन आपको दिखाई कैसा देता है, अगेन कप लाइक स्ट्रक्चर होती है और लीफ की अपर सरफेस में रहेगा, आपने ये बताना है। और एक पर्टिकुलर पोर से ओपन होता है, इस पोर का नाम हो जाएगा ओस्टियोल। और इसके अंदर आपको मेनली आपको टू काइंड ऑफ हाइफी दिखाई देती हैं, एक होती है फर्टाइल हाइफी, एक होती है स्टेराइल हाइफी। तो जो फर्टाइल हाइफी होंगी they may be single type, meaning कि दे मे बी रिसेप्टिव हाइफी और दे मे बी spore forming hyphae known as pycnidiospore या फिर पिक्निडियोफोर आप इसको कह सकते हो, या फिर स्पर्मेटियोफोर भी कह सकते हो। तो जो फर्टाइल हाइफी है वो दो टाइप की होंगी, रिसेप्टिव वाली, रिसेप्टिव वाली स्पोर नहीं बनाएँगी, ठीक है, वो केवल स्पोर को रिसीव, रिसीव करेंगी, ठीक है। तो इसके अंदर <clears throat> और जो, अ, जो दूसरी टाइप ऑफ फर्टाइल हाइफी है जिनका नाम हो जाएगा, अ, स्पर्मेटियोफोर, दे डेवलप्ड पिक्निडियोस्पोर या फिर स्पर्मेटिया, ठीक है। और जो सेकंड काइंड ऑफ हाइफी है उनका नाम हो जाएगा पैराफाइसिस भाई, जो कि आपको इस कप में जो नीचे दिखाई दे रही है ये, ये वाली, ठीक है, जो रिप्रोडक्शन में कोई रोल नहीं करती हैं, तो इनका नाम हो जाएगा पैराफाइसिस। इनका काम क्या है, ये आप कह सकते हो जो स्पोर बनेंगे उनके डिस्पर्जल में हेल्प करती हैं, उनको बाहर निकालती हैं, इस कप से बाहर निकालती हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि जो स्पोर बनेंगे, बनने के बाद वापस जो स्पोर है इस कप में वापस आ जाते हैं, ठीक है। तो ये जो सर्ट, जो पैराफाइसिस हैं जिनको हम स्टेराइल हाइफी बोलते हैं, they help in the dispersal of the spore, ठीक है। <clears throat> यस, यहाँ पर थे हम, ठीक है। Inside the leaf the germ tube elongate and form hyphae and ultimately obviously बात है वो डिपेंड करता है कि हाइफी कौन सी है, किस टाइप की है। अगेन हैप्लोइड सेल्स होंगी सारी सारी, जिसको प्राइमरी माइसिलियम बोलोगे, ये पॉजिटिव स्टेन हो सकती है या फिर नेगेटिव स्टेन हो सकती है, ठीक है। अब multiple basidiospore of the different stain, देखो बेसिडियोस्पोर अगेन मिट्टी में बने थे, आपको याद होगा, वो अलग अलग स्टेन वाले हैं, पॉजिटिव वाले भी हैं और नेगेटिव वाले भी हैं। ये एक लीफ के ऊपर भी तीन चार गिर सकते हैं, या फिर अलग अलग स्टेन वाले अलग अलग बारबेरी प्लांट के लीफ के ऊपर अलग अलग गिर सकते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ये, ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसके अकॉर्डिंग ही हम ये बताएँगे कि इनके अंदर जो फर्टिलाइजेशन है वो आगे किस तरीके से होगा। यानी कि जो बेसिडियोस्पोर है वो दो तरीके से हैं, positive stain and negative stain. अब जो ये दोनों, दोनों टाइप के जो स्पोर है ना, ये बारबेरी प्लांट की एक लीफ के ऊपर दोनों गिर सकते हैं, पॉजिटिव वाले भी और नेगेटिव वाले भी, या फिर एक लीफ के ऊपर केवल पॉजिटिव वाला गिरेगा और एक लीफ के ऊपर केवल नेगेटिव वाला गिरेगा, ऐसे भी हो सकता है। क्लियर है इतना ये पॉइंट? ठीक है। Resulting formation of haplomycelium of the both strain. Mycelium remain haploid for some time, uh, with the fusion between the negative and positive strain occurring at the later stage. तो अब देखो यहाँ पर क्या होगा कि after the fourth day of infection भाई, यानी कि लीफ पर बारबेरी प्लांट पर बेसिडियोस्पोर इन्फेक्शन कर दिया, और after the even fourth day जो माइसिलियम, जिनको हम हैप्लोमाइसिलियम बोलते हैं, क्यों? क्योंकि they resulting for the formation of different stain, दो अलग अलग स्टेन है पॉजिटिव नेगेटिव वाली, उनके जर्मिनेशन से, उनके इन्फेक्शन से जो माइसिलियम बनी है उनको बोलोगे आप हैप्लोमाइसिलियम, या फिर जस्ट सिंपल आप माइसिलियम आप कह सकते हो।
Again after within the few days they grow and aggregate under the upper epidermis and form a yellow flask shape structure, जो अभी दिखा था मैंने आपको, फ्लास्क मतलब cup shape structure under the upper epidermis of the leaf, ठीक है, upper epidermis of the leaf, and this cup like structure is known as pycnium या फिर स्पर्मोगोनियम, ठीक है। This pycnidia, uh, again this in this pycnium the pycnidia appear as a minute yellow speck, speck मतलब होता है कलर, ठीक है। तो ये जो इन्फेक्शन होता है जब ये कप लाइक स्ट्रक्चर बनती हैं तो बारबरी प्लांट के ऊपर आपको येलो कलर के जो स्पॉट हैं वो बिल्कुल विजिबली दिखाई देते हैं even with the naked eye. जैसे कि आपको जो आपको एसिडियल कप दिखाई देते हैं लोअर सरफेस पे, वैसे आपको पिक्निडियल कप भी इसकी अपर सरफेस पे आपको विजिबल दिखाई देते हैं, बट ये येलो कलर के होते हैं, पहचान ये है, अपर सरफेस पे होंगे और कलर येलो होगा, ठीक है। इसके बाद इनकी जो टॉप मोस्ट एरिया होता है भाई उसको बोलते हैं मोस्टियोल, जिससे ये अपर एपिडर्मिस में ओपन होते हैं, ठीक है। तो ये वही स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये दोनों के दोनों, तो ये एक लीफ के ऊपर दोनों बन सकते हैं ये, ठीक है, इस तरीके से। अगेन इसके अंदर तीन काइंड की, थ्री टाइप ऑफ हाइफी होती हैं। पैराफाइसिस, तो अगेन दे आर स्टेराइल, ठीक है, स्टेराइल हाइफी होती हैं, डेलिकेट, लॉन्ग, फ्रेजाइल, इनका कोई रिप्रोडक्शन में कोई काम नहीं है। दूसरी होती है रिसेप्टिव हाइफी, और तीसरी होती है हमारी, यानी कि इन दोनों को बोलोगे आप फर्टाइल, इसको बोलोगे आप नॉन फर्टाइल, ठीक है। तो रिसेप्टिव हाइफी क्या करेगी, रिसेप्टिव हाइफी केवल जो स्पर्मेटियोस्पोर या फिर पिक्निडियोस्पोर जो पिक्निडिया बनाएँगे उनको केवल रिसीव करने का काम करेगी, बनाएगी नहीं पर ये, ठीक है। तो अगेन बोथ यानी कि receptive hyphae as well as pycnidiospore they are, they are cylindrical, ठीक है, vertical, uninucleated and arises from the base of spermogonium भाई, ठीक है, ये दोनों के दोनों बेस से इमर्ज होती हैं। Again spermatia are unicellular small oval spherical hyphae smooth wall structure, तो जो ये दे आर लाइक दैट, ठीक है, यूनिन्यूक्लिएटेड होते हैं, स्मूथ ओवल शेप इनका बता दिया। Again spermatia are filled with the spermogonial cavity and exude from the ostiole in the droplet of nectar. देखो अब क्या होता है, जैसे ये केविटी फिल होती है, ये स्पोर यहाँ पर बनते रहेंगे, स्पर्मेटिया यहाँ पर बनते रहेंगे और नीचे यहाँ पर गिरते रहेंगे। अल्टीमेटली जो केविटी नीचे ये नेक्टर से कुछ लिक्विड सब्सटेंस से फिल हो जाती है, उसके बाद ये जो नेक्टर है जो पैराफाइसिस है इसको बाहर निकालता है, ठीक है, और एक लिक्विड की जो ड्रॉप है ना वो पूरी लीफ के ऊपर फैल जाती है, लाइक <clears throat> लाइक दैट, ठीक है, जो आपको ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रही है एक, एक लाइन ऊपर, तो ये नेक्टर की ड्रॉप है, ये किससे निकली है, इस कप से बाहर निकली है ये, ठीक है। अब इस मीडियम में मान लो आप एक लीफ लो, आप उसके ऊपर एक पानी की बूंद डाल दो, उस पानी की बूंद के नीचे दोनों के दोनों के आपके एसिडियल कप है। अब उस लिक्विड मीडियम में क्या होगा, ये जो स्पर्मेटिया है ये एक यानी कि रिसेप्टिव हाइफी की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देंगे। Ultimately they reach to the receptive hyphae and fuse, After the after the fusion their plasma become dissolve and spermatia nuclei migrate into the receptive hyphae nuclei. And after that, तो जैसे ही फ्यूजन कंप्लीट होता है, ठीक है, तो अगेन देखो ये थोड़ा अगेन मैंने बताया था थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसमें, क्योंकि इसमें जो स्पर्मेटिया होते हैं आइदर नेगेटिव और पॉजिटिव इन नेचर, ठीक है, तो उसके रिस्पेक्ट में ही ये मूव करते हैं, ठीक है। अगर मान लो जो स्पर्मेटिया है पॉजिटिव, नॉर्मली हम ये मानते हैं कि, अ, जो यस देखो, when the spermatia of one stain, suppose negative stain, come in the contact with the receptive hyphae of opposite stain, मतलब negative stain, at that time the wall is dissolved. ऐसा नहीं होगा कि जो स्पर्मेटिया है ये नेगेटिव स्टेन है और रिसेप्टिव हाइफी भी नेगेटिव स्टेन है तो इनके अंदर फ्यूजन नहीं होगा। अगर दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव हैं तो भी फ्यूजन नहीं होगा, और दोनों नेगेटिव नेगेटिव हैं तो भी फ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। फ्यूजन तभी होता है जब एक दोनों दोनों जो स्ट्रक्चर है they are of different stain, ठीक है। एंड जैसे ही इनके अंदर, अ, different stain, uh, structure come close together, uh, the wall of receptive hyphae dissolve, and after the wall dissolve the nucleus pass into the receptive hyphae and forming a binucleated dikaryotic stage. भाई देखो मैंने बताया था कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, जैसे ही रिसेप्टिव हाइफी के अंदर जो स्पर्मेटिया वाली न्यूक्लियाई है वो एंटर करती है तो दो न्यूक्लियाई इकट्ठी हो जाती हैं। अब इस स्टेज को बोल दोगे आप डाइकैरियोटिक या फिर डाइकैरियोटाइजेशन, ठीक है। And where the nuclei of opposite stain pair and preparing fungus for next reproductive stage. तो जैसे ये स्ट्रक्चर बनती है इसके बाद क्या होगा, ये देखो इस तरीके से बनती है, यानी कि स्पर्मेटियोफोर से क्या बनते हैं, स्पर्मेटियम बनते हैं, लाइक that. और ये रिसेप्टिव हाइफी आपको अलग तरीके से दिखाई देगी। इसके बाद भाई तो ये काम होते ही क्या होता है, इसकी जो लास्ट स्टेज हमारी, हम उस पर आ जाएंगे, इसका नाम है एसिडियल स्टेज, ठीक है। तो जैसे ही फ्यूजन पूरा होता है, डाइकैरियोटिक स्टेज बनती है, वो जो हाइफी है वो लीफ की लोअर सरफेस पे, पांच मिनट का और रहेगा बस खत्म हो जाएगा, ठीक है। लीफ की लोअर साइड में वो माइग्रेट करना स्टार्ट करती है, ठीक है। उसके बाद लीफ की लोअर सरफेस में जाने के बाद क्या होगा, मूव यानी कि, अ, dikaryotic, where it male nuclei form the, एक second, dikaryotic, yes, it become move toward the lower epidermis and become sporophore and which produced aecidial mother spore. यानी कि जैसे ही हाइफी में क्या हुआ है, फ्यूजन हुआ है, यहाँ पर ये जो रिसेप्टिव हाइफी है ना, ये नीचे की तरफ ऐसे ग्रो करना स्टार्ट कर देगी लीफ की लोअर सरफेस में, और लोअर सरफेस में आने के बाद क्या बनाएगी, कुछ मास ऑफ सेल बनाती है, ठीक है। And this mass of cell is known as, यहाँ पे नहीं लिखा है, <clears throat> this one, Yes, this one, this mass, ये देखो ये रिसेप्टिव हाइफी है, नीचे की तरफ ग्रो कर रही है, and after, uh, when it, uh, exit from the pycnidial cup and toward the lower epidermis, it form a mass of cell known as aecidial primordial, primordium. And this aecidial primordium by the continuous cell division form a new cup-like structure toward the lower epidermis of the leaf, and this cup-like structure is known as aecidial cup. ठीक है, this one नीचे वाला, तो this structure is known as aecidial cup. इसके बाद <clears throat> तो अगेन यानी कि पहले क्या बनेगी, एसिडियल मदर स्पोर बनेगी, किसके अंदर, एसिडियल कप के अंदर। बनाएगा कौन, जो रिसेप्टिव हाइफी की जो लोअर मोस्ट सेल होती है वो फंक्शन करेगी अब बेसल सेल का भाई। And this basal cell is again dikaryotic, and this basal cell function करती है एसिडियल मदर स्पोर का। अब इसके अंदर क्या होगा, डिवीजन होगा, and it form aecidiospore, large aecidiospore and small disjuncture. यानी कि अब इसके अंदर क्या होगा, डिवीजन होगा। फर्स्ट यानी कि इरेगुलर डिवीजन होता है। फर्स्ट जो सेल बनेगी this is known as aecidiospore, second division होगा, फिर बनेगा इसमें, यानी कि ये फर्स्ट डिवीजन हुआ, अब सेकंड डिवीजन बेसल सेल हमारी ऊपर ही है, और अब क्या होगा इसमें एक स्मॉल सेल बनेगी, और ये लार्ज सेल थी बनी थी पहले वाली, ये सेम है दोनों के दोनों। तो ये क्या है, this one is known as aecidiospore. और जो नीचे की तरफ सेकंड डिवीजन हुआ है जो कि इरेगुलर डिवीजन आप कह सकते हो, तो यहाँ पर जो नई सेल बनी है this is known as disjuncture. ठीक है, और ये जो पैटर्न है लगातार बनता रहता है। Ultimately after the formation of a stalk of या फिर large number of aecidiospore, the disjuncture cell become dissolve and releasing the aecidiospore. जितने भी एसिडियोस्पोर उनको क्या कर देंगे, रिलीज कर देंगी। अगेन जो एसिडियोस्पोर्स होते हैं they are again orange colour yellow binucleated spore responsible for the infecting wheat plant. Again ये भी क्या करेंगे, बारबेरी प्लांट को इन्फेक्ट नहीं करते हैं, ये इन्फेक्ट करेंगे केवल wheat प्लांट को। ठीक है, और आपको ये इस तरीके से जो डिसजंक्चर है ये आपको दिखाई दे रही है। ठीक है, तो ये अगेन बेसल सेल ऊपर, बेसल सेल में डिवीजन हुआ, aeciospore disjuncture, aeciospore disjuncture, aeciospore disjuncture, इस तरीके से इनमें सेल डिवीजन लगातार चलता रहता है भाई। तो ये था आपका कंप्लीट, अ, जो हमारा टॉपिक है Puccinia graminis ट्रिटिकाई हुई फंगस Puccinia. ठीक है, तो आपने ये इसको कंप्लीट को, और ये अगेन ये आपको लीफ की लोअर सरफेस पे आपको जो एसिडियल कप है इस तरीके से दिखाई देंगे, ऑरेंज कलर के होते हैं ये। ठीक है, और इसका कंप्लीट life cycle है।